नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
नियोजन नीति के विरोध में 19 अप्रैल को Jharkhand बंद, 17 को सीएम आवास घेराव। Jharkhand में नियोजन नीति के खिलाफ Jharkhand स्टेट स्टूडेंट यूनियन ने एक बार फिर आंदोलन का ऐलान कर दिया है। यूनियन के अध्यक्ष देवेंद्र नाथ महतो ने गुरुवार को कहा है कि 17 अप्रैल से छात्र संगठनों का आंदोलन शुरू हो जाएगा। 17 अप्रैल को मुख्यमंत्री Hemant सोरेन के आवास का घेराव किया जाएगा। वहीं 18 अप्रैल को Ranchi में मशाल जुलूस निकाला जाएगा और 19 अप्रैल को Jharkhand बंद किया जाएगा। बता दें, देवेंद्र महतो ने कहा है कि इस आंदोलन को Jharkhand के सभी 24 जिलों के छात्र संगठनों का समर्थन प्राप्त है। उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके संवाददाताओं को बताया है कि इस बार का आंदोलन ऐतिहासिक होगा। सभी 24 जिलों में बंद बुलाया गया है। सीएम आवास का घेराव करने के लिए सभी 24 जिलों के विद्यार्थी Ranchi आएंगे। देवेंद्र महतो ने बताया है कि त्रिदिवसीय बहत्तर घंटे का महा आंदोलन होगा। उन्होंने कहा है कि साठ चालीस वाली नियोजन नीति के खिलाफ तथा Jharkhand में झारखंडियों को नौकरी देने की मांग को लेकर Jharkhand स्टेट स्टूडेंट यूनियन चार महीने से लगातार आंदोलन कर रहा है। Jharkhand विधानसभा का शीतकालीन सत्र से ही लगातार डिजिटल तथा फिजिकल आंदोलन कर रहा है। मौसम विभाग के अनुसार राजधानी समेत पूरा Jharkhand भीषण गर्मी और चिलचिलाती धूप से परेशान है। राज्य के कई जिलों में तापमान का पारा 40 के पार जा चुका है। मौसम विभाग के मुताबिक अभी तो ये शुरुआत है, आने वाले दिनों में इससे भी अधिक भीषण गर्मी पड़ने वाली है। गर्मी से परेशानी होना आम बात है, लेकिन इसी बीच पूर्वी सिंहभूम से एक हैरान करने वाली खबर आई है। बता दें, पूर्वी सिंहभूम में इस चिलचिलाती धूप को बच्चे सहन नहीं कर पा रहे। स्कूली बच्चे इस भीषण गर्मी को सहन नहीं कर पाने के कारण बेहोश हो जा रहे हैं। इसके अलावा बच्चों की नाक से खून निकलने के मामले भी सामने आ रहे हैं। बता दें, धालभूमगढ़ प्रखंड में दो स्कूलों में छोटे बच्चे पहले बेहोश हुए, फिर उनके नाक से खून निकलने लगा। उसके बाद अभिभावकों को बुलाकर उन्हें उनके घर भेज दिया गया। जैक बोर्ड का कमाल, एक ही दिन में करा दी छह विषयों की परीक्षा। Jharkhand में जैक बोर्ड लगातार कमाल कर रहा है। आठवीं से लेकर ग्यारहवीं कक्षा की परीक्षा में सिर्फ वस्तुनिष्ठ प्रश्न ही पूछे जा रहे हैं। गुरुवार को तो हद कर दी गई, जब एक ही दिन में छह विषयों की परीक्षा आयोजित करा दी गई। इसे लेकर छात्रों से लेकर शिक्षक तक परेशान रहे। परीक्षा केंद्र में विद्यार्थी सवा नौ बजे घुसे और शाम सवा पाँच बजे बाहर निकले। इस दौरान बच्चों को सुबह सात बजे तैयार किया गया मध्याह्न भोजन दोपहर एक बजे दिया गया। परीक्षा सुबह के दस बजे से शुरू हो गई और दोपहर के एक बजे तक चली। इसमें प्रथम पाली में हिंदी, इंग्लिश, संस्कृत की परीक्षा आयोजित की गई। वहीं दोपहर एक बजे खत्म हुई, जिसके बाद दूसरी पाली की परीक्षा दोपहर दो बजे से शुरू हुई और शाम के सवा पाँच बजे तक चली। बता दें, सभी विषयों के लिए पचास पचास वैकल्पिक प्रश्नों के उत्तर छात्रों को ओएमआर सीट में भरने थे।
Jharkhand के सत्तर विधायकों के लिए बनेंगे सरकारी आवास। Jharkhand में सत्तर विधायकों के लिए सरकारी आवास बनाए जाएंगे। सीएम ने अधिकारियों से कहा है कि विधायक आवास निर्माण में हर सुविधा का ख्याल रखे। Jharkhand के विधायकों के सरकारी आवास को ढूंढना टेढ़ी खीर की तरह है। कुछ विधायक Ranchi स्थित पुराना विधानसभा कैंपस में बने आवास में रहते हैं तो कुछ राजधानी के अलग अलग हिस्सों में बने सरकारी आवास में। कई विधायक तो ऐसे हैं जिन्हें कागज पर सरकारी आवास तो आवंटित है, लेकिन वे अपनी निजी फ्लैट में रहते हैं। लेकिन बहुत ही जल्द विधायकों की यह समस्या खत्म हो जाएगी। आने वाले समय में Jharkhand के सत्तर विधायक एक ही एरिया में बने सुविधायुक्त आवास में नजर आएंगे। बता दें, एचईसी क्षेत्र में 45 एकड़ भूमि पर सत्तर विधायकों के लिए सरकारी आवास का निर्माण प्रस्तावित है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की अध्यक्षता में प्रोजेक्ट भवन में हुई Ranchi डेवलपमेंट अथॉरिटी यानी जीआरडीए के निर्देशक परिषद की बैठक में इस मामले पर गहन मंथन हुआ है। आजसू के न्याय मार्च में सुदेश महतो का हेमंत सोरेन पर हमला। हेमंत सरकार के खिलाफ इन दिनों विपक्षी दल सड़कों पर उतरने में जुटे हैं। भारतीय जनता पार्टी के सचिवालय घेराव के बाद गुरुवार को आजसू ने राज्य सरकार के खिलाफ सभी जिला मुख्यालयों पर न्याय मार्च निकालकर विरोध प्रदर्शन किया। राजधानी Ranchi सहित राज्य के विभिन्न जिलों में आजसू कार्यकर्ता सड़कों पर उतरे और सरकार विरोधी नारे लगाए। राजधानी Ranchi में न्याय मार्च का नेतृत्व आजसू प्रमुख सुदेश महतो ने किया। बता दें, Ranchi के मोराबादी स्थित बापू वाटिका के समीप जमा हुए आजसू कार्यकर्ताओं ने राष्ट्रपिता महात्मा गांधी को पुष्पांजलि अर्पित कर न्याय मार्च की शुरुआत की है। मोराबादी बापू वाटिका से आजसू सुप्रीमो सुदेश महतो के नेतृत्व में बड़ी संख्या में कार्यकर्ता समाहरणालय पहुंचे। इस दौरान सरकार के नियोजन नीति, राज्य में व्याप्त भ्रष्टाचार और ओबीसी आरक्षण के मुद्दे पर आजसू सुप्रीमो ने हेमंत सरकार पर जमकर निशाना साधा है। Jharkhand के शिक्षक पढ़ाना छोड़ खाता खुलवाने में जुटे। सरकारी स्कूलों के शिक्षक इन दिनों खाता खुलवाने की ड्यूटी में व्यस्त हैं। उन्हें हर हाल में बैंक खाता न खोल पाए जिले के बारह हजार विद्यार्थियों का खाता खोलने की जिम्मेदारी थमा दी गई है। डीएसई निशु कुमारी ने हर हाल में बच्चों का खाता खोलने के लिए शत प्रतिशत लक्ष्य प्राप्त का निर्देश जारी किया है। अब शिक्षकों को बैंक खाता खोलने के लिए पोस्ट ऑफिस की दौड़ लगानी पड़ रही है। बता दें, बच्चों का खाता पोस्ट ऑफिस में खोला जाना है। पिछले दिनों इसको लेकर दिशा निर्देश भी जारी कर दिए गए हैं। ऐसे में पहले से शिक्षकों की कमी झेल रहे स्कूलों में पढ़ाने वाले शिक्षक खाता खुलवाने के गैर शैक्षणिक कार्य में पसीना बहा रहे हैं। इससे बच्चों की पढ़ाई प्रभावित होनी लाजिम है। इसी के साथ आधार रजिस्ट्रेशन की जिम्मेदारी भी शिक्षकों पर है। सो शिक्षक खाता खुलवाने व आधार रजिस्ट्रेशन के लक्ष्य का पीछा करने में जुटे हैं। रोजगार मेले में केंद्रीय शिक्षा राज्य मंत्री ने बांटा नियुक्ति पत्र। गुरुवार को धनबाद के रेलवे कल में आयोजित रोजगार मेले में मुख्य अतिथि के तौर पर पहुंची केंद्रीय शिक्षा राज्य मंत्री अन्नपूर्णा देवी ने कहा है कि प्रधानमंत्री ने धनतेरस के दिन युवाओं के लिए रोजगार की घोषणा की थी।
युवाओं को रोजगार देकर प्रधानमंत्री अपने वादे को पूरा कर रहे हैं। उन्होंने कहा है कि धनबाद समेत देश के 45 शहरों में आयोजित किए गए रोजगार मेले में इकहत्तर हजार नियुक्ति पत्र बांटे गए। इस कदम में प्रधानमंत्री के विकसित भारत के सपने को सही दिशा मिलेगी। बता दें, रोजगार मेले के दौरान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जहां कई नवनियुक्ति कर्मचारियों को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से नियुक्ति पत्र सौंपा, वहीं अन्नपूर्णा देवी ने धनबाद के कर्मचारियों को नियुक्ति पत्र प्रदान किया। इस मौके पर उन्होंने कहा है कि सशक्त और विकसित भारत का सपना साकार हो रहा है। बोकारो में कोरोना के दो मरीज की पुष्टि। Jharkhand के बोकारो जिले में कोरोना के दो मरीजों की पुष्टि के बाद स्वास्थ्य विभाग संभावित खतरे को लेकर अलर्ट हो गया है। उपलब्ध संसाधनों की मदद से अधिक से अधिक संदिग्ध लोगों की कोरोना जांच की जा रही है। स्वास्थ्य विभाग को निजी अस्पतालों से गुरुवार को पाँच लोगों की आरटीपीसीआर रिपोर्ट प्राप्त हुई थी, जिसमें सारी रिपोर्ट निगेटिव रही। अब बोकारो में कोरोना के दो मामले सक्रिय हैं। बता दें, बीते दिन बुधवार को निजी अस्पताल की ओर से दो लोगों में कोरोना संक्रमित होने से संबंधित आरटीपीसीआर रिपोर्ट स्वास्थ्य विभाग को सौंपी गई थी। एक व्यक्ति Ranchi एवं दूसरा बोकारो के एक निजी अस्पताल में इलाजरत था। इधर गुरुवार को स्वास्थ्य विभाग की ओर से तीन सौ तिरानवे लोगों के सैंपल की जांच की गई, जिसमें सारी रिपोर्ट निगेटिव रही है। Jharkhand के आईएएस छवि रंजन के करीबी पर ईडी ने खंगाले कागजात। Jharkhand में जमीन घोटाले मामले से जुड़े धन शोधन के आरोपों की जांच कर रही प्रवर्तन निदेशालय ईडी Ranchi की टीम ने समाज कल्याण विभाग के निदेशक और Ranchi के पूर्व डीसी छवि रंजन के करीबी प्रदीप बागची के आसनसोल स्थित फ्लैट में गुरुवार को छापेमारी की। छापेमारी के दौरान प्रदीप अपने फ्लैट में नहीं थे, फ्लैट में ताला लगा था। पड़ोसियों के अनुसार प्रदीप ने यह फ्लैट किराए पर लिया है। प्रदीप के फ्लैट की साफ सफाई करने और खाना बनाने वाली नौकरानी के पास इसका चाबी था। सिमडेगा में राजस्व कर्मचारी के आवास में ईडी की छापेमारी। Ranchi की ईडी टीम ने लगातार साढ़े आठ घंटे तक पूछताछ के बाद राजस्व कर्मचारी को अपने हिरासत में लेकर Ranchi ले गई। गुरुवार की सुबह सात बजे के करीब Ranchi से ईडी की टीम सीआरपीएफ जवानों के साथ सिमडेगा पहुंची। झूलन सिंह चौक के आसपास के लोगों से राजस्व कर्मचारी भानु प्रताप के मकान के बारे में जानकारी ली। इसके बाद सीधे राजस्व कर्मचारी भानु प्रताप के मकान में सीआरपीएफ के जवानों के साथ ईडी की टीम प्रवेश कर गई। इसके बाद पूछताछ का सिलसिला जारी हुआ। आईएएस छवि रंजन के Ranchi और जमशेदपुर आवास पर छापेमारी। Jharkhand में जमीन घोटाला मामले में आईएएस अधिकारी और Ranchi के पूर्व उपायुक्त छवि रंजन और उनसे जुड़े कई लोगों के यहां ईडी ने बड़ी कार्रवाई की है। समाज कल्याण विभाग के सचिव छवि रंजन के Ranchi और जमशेदपुर स्थित आवास पर भी प्रवर्तन निदेशालय की टीम ने रेड मारी है। पूरा मामला जमीन की खरीद बिक्री से जुड़ा हुआ है। Jharkhand के कई जिलों के अंचल अधिकारियों और सीआई के यहाँ भी ईडी की टीम ने गुरुवार को दबिश दी है। बताया जा रहा है कि सीओ और सीआई ने अपने अपने घरों में ट्रंकों में भर भर कर कागजात रखे थे। ईडी की टीम ने उन्हें जब्त कर लिया है। सूत्र बता रहे हैं कि ईडी की टीम ने छापेमारी के दौरान कई दस्तावेज जब्त किए हैं।
चारा घोटाला में लालू यादव की सजा बढ़ाने की मांग। संयुक्त बिहार के बहुचर्चित चारा घोटाला मामले में बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री और राष्ट्रीय जनता दल सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव की सजा बढ़ाने पर Jharkhand हाईकोर्ट में गुरुवार को सुनवाई हुई। चारा घोटाला मामले की जांच कर रही केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो ने Jharkhand हाईकोर्ट में याचिका दाखिल कर इस केस के सजायाफ्ता लालू प्रसाद यादव की सजा बढ़ाने की मांग की थी। इसी याचिका पर हाई कोर्ट में सुनवाई हुई। लालू प्रसाद यादव के खिलाफ दायर सीबीआई की याचिका पर Jharkhand हाई कोर्ट ने आंशिक सुनवाई की है। बता दें, जस्टिस सुजीत नारायण प्रसाद और जस्टिस सुभाष चंद्र की अदालत ने याचिका को सुनवाने के बाद कहा है कि इस केस को सक्षम बेंच में ट्रांसफर किया जाए। बता दें कि यह मामला देवघर कोषागार से अवैध तरीके से पैसे की निकासी से जुड़ा है। लोहरदगा गुमला होते हुए कोरबा तक बिछ सकती है रेलवे लाइन। Jharkhand राज्य के लोहरदगा से गुमला होते हुए छत्तीसगढ़ राज्य के कोरबा तक रेलवे लाइन बिछाने की उम्मीद एक बार फिर जगी है। केंद्रीय रेल मंत्रालय ने उपायुक्तों को पत्र जारी कर ड्रोन सर्वे कराने में सहयोग करने को कहा। इस संबंध में जशपुर जिला के उपायुक्त ने भी पत्र जारी किया है, जिसमें उन्होंने ड्रोन सर्वे के लिए पुलिस अधीक्षक व रेलवे से सहयोग मांगी है। बता दें कि रायगढ़ संसदीय क्षेत्र की सांसद गोमती साय ने प्रधानमंत्री व केंद्रीय रेल मंत्रालय से मिलकर लोहरदगा गुमला होते हुए कोरबा तक रेलवे लाइन बिछाने की मांग की है। सरायकेला में चैत्र महोत्सव का समापन। सरायकेला के स्थानीय बिरसा मुंडा स्टेडियम में कला, संस्कृति एवं पर्यटन विभाग तथा जिला प्रशासन के संयुक्त तत्वाधान में आयोजित चैत्र महोत्सव का समापन हो गया है। समापन समारोह में रात्रि जागरण के साथ सरायकेला, मानभूम और खरसावा शैली का छऊ नृत्य प्रस्तुत किया गया। कार्यक्रम के समापन समारोह में मुख्य अतिथि के रूप में एसपी आनंद प्रकाश, जिला परिषद अध्यक्ष सोनाराम बोदरा व विशिष्ट अतिथि डीडीसी प्रवीण गगराई उपस्थित थे। चैत्र महोत्सव के अंतिम दिन समारोह का उद्घाटन मुख्य अतिथि द्वारा दीप प्रज्वलित कर किया गया। कोडरमा में कांग्रेस प्रदेश प्रभारी अविनाश पांडे का केंद्र पर निशाना। कांग्रेस के वरिष्ठ नेता राहुल गांधी की संसद सदस्यता रद्द किए जाने के विरोध में पार्टी ने गुरुवार को कोडरमा में जय भारत सत्याग्रह कार्यक्रम के तहत सभा की। शहर के झंडा चौक के पास स्टेशन रोड में आयोजित सभा में बतौर मुख्य अतिथि राष्ट्रीय महासचिव सह Jharkhand के प्रभारी अविनाश पांडे ने कहा है कि आज देश में हालात विषम है, सही सवाल उठाने वालों को निशाना बनाया जा रहा है। महंगाई, बेरोजगारी, बिगड़ते भाईचारा, भ्रष्टाचार सहित अन्य मुद्दों पर राहुल गांधी लगातार मुखर रहे हैं। यही कारण है कि उन्हें निशाना बनाते हुए सांसद की सदस्यता रद्द कर दी गई। देश की ऐसी सत्ता के खिलाफ राहुल गांधी का यह अकेला संघर्ष नहीं है। कोडरमा के चंदवारा में सुई लगाते महिला की मौत। कोडरमा जिला अंतर्गत चंदवारा थाना के बगल में संचालित एक मेडिकल हॉल में गुरुवार को इलाज के लिए आई एक महिला की सुई लगाने से मौत हो गई। मृतका की पहचान आरागारो निवासी रानी देवी 35 वर्षीय पति मनोज सिंह के रूप में हुई है। मौत की जानकारी मिलते ही महिला के परिवार वालों ने मेडिकल हॉल के बाहर जमकर हंगामा किया। परिवार वालों ने संचालक पर लापरवाही का आरोप लगाया है।
परिजनों के अनुसार महिला को खांसी, जुकाम और बुखार था, जिसके इलाज के लिए वह आई थी। यहाँ इलाज के दौरान महिला को क्लिनिक संचालक कांति कुमारी द्वारा सुई दिया गया। पुलिस को टारगेट कर नक्सलियों ने बिछाए आईईडी। पश्चिमी सिंहभूम जिला अंतर्गत गोइलकेरा थाना क्षेत्र के हाथीबुरु जंगल के पास पुलिस को टारगेट कर नक्सलियों द्वारा बिछाए गए आईईडी ब्लास्ट की चपेट में एक बैल के आने से मौत हो गई। इस दौरान सर्च ऑपरेशन में पुलिस ने दो आईईडी बम भी बरामद किया है। एसपी आशुतोष शेखर ने घटना की पुष्टि की है। पुलिस के मुताबिक नक्सलियों के खिलाफ पुलिस का सर्च ऑपरेशन लगातार जारी है। इसी के तहत नक्सलियों ने पुलिस को टारगेट कर हाथीबुरु जंगल में आईईडी बम बिछा कर रखा है, जिसकी चपेट में आकर ग्रामीण एवं उनके पशुओं की भी मौत हो रही है। इस घटना के बाद जोरदार धमाका हुआ। धमाके की आवाज़ सुनने के बाद पुलिस टीम घटनास्थल के लिए रवाना हुई। पीएम कौशल विकास प्रशिक्षण योजना में नौकरी के नाम पर आठ लोगों से ठगी। गुमला में गाय, बैल, बकरी बेचकर आठ लोगों ने घूस दिया ताकि उन्हें नौकरी मिल सके, लेकिन ठगों के जाल में फंसे लोग पैसा गंवा बैठा। अब तक उन्हें नौकरी नहीं मिली है। इसकी लिखित शिकायत ठगी के शिकार हुए लोगों ने की है। बता दें, मामला गुमला जिला से पैंसठ किलोमीटर दूर डुमरी प्रखंड का है। डुमरी प्रखंड के अलग अलग गाँव के महिला एवं युवाओं से प्रधानमंत्री कौशल विकास प्रशिक्षण योजना में नौकरी दिलाने के नाम पर आठ लोगों से लाखों रुपए की ठगी की गई। नौकरी मिलने की उम्मीद में लोगों ने ठग के बहकावे में आ गए और गाय, बैल, बकरी बेच दिया। एक लाख संतानवे हजार रुपए की ठगी आठ लोगों से की गई है। जमशेदपुर कदमा उपद्रव मामले में प्रशासन की कार्रवाई सवालों के घेरे में। कदमा के शास्त्री नगर में 10 अप्रैल को हुए सांप्रदायिक उपद्रव मामले में जो कार्रवाई हो रही है, उससे जिला पुलिस और जिला प्रशासन सवालों के घेरे में आ गया है। भाजपा प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश और पूर्व अध्यक्ष रविंद्र राय ने अभय सिंह, सुधांशु ओझा और विहिप कार्यकर्ताओं की गिरफ्तारी पर आपत्ति जताई है। भाजपा नेता का कहना है कि एक गिरफ्तारियाँ प्रशासन ने एक मंत्री के इशारे पर की है। भाजपा के मुताबिक 9 अप्रैल को जब महावीर झंडे में मांस का टुकड़ा बांधा हुआ मिला और इसे लेकर जो हंगामा हुआ, उसे लेकर पुलिस ने लापरवाही बरती। पुलिस ने वहां जवानों की तैनाती नहीं की, जिसके बाद उपद्रवियों ने दूसरे दिन हमला कर दिया। मंदिर और हिंदुओं के साथ साथ पुलिस पर भी उपद्रवियों ने पथराव किया था। Ranchi एयरपोर्ट पर कार्गो सेवा चौदह दिनों से ठप। राजधानी Ranchi के बिरसा मुंडा एयरपोर्ट से फिलहाल कार्गो के माध्यम से सामान का ट्रांसफर नहीं हो रहा। पिछले चौदह दिनों से कार्गो की सुविधा एयरपोर्ट से बंद है। इससे शहर के कारोबारियों को खासी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। साथ ही इन्हें कारोबार में नुकसान का भी सामना करना पड़ रहा है। वहीं सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार डीजीसीए की तरफ से बिरसा मुंडा एयरपोर्ट का कार्गो सर्विस रोक दिया गया है, जिस वजह से Jharkhand के सैकड़ों कारोबारियों और आम लोगों को काफ़ी परेशानी हो रही है।
16 अप्रैल को समाप्त होगा जय भारत सत्याग्रह अभियान। हिंडनबर्ग की रिपोर्ट और पीएम मोदी से उद्योगपति गौतम अडानी के संबंध को लेकर कांग्रेस लगातार सवाल उठा रही है। Jharkhand में भी इस मुद्दों को आम लोगों तक ले जाने के लिए प्रदेश प्रभारी अविनाश पांडे और प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर 12 दिनों से 24 जिलों की जय भारत सत्याग्रह पर हैं। इस कार्यक्रम का समापन 16 अप्रैल को Ranchi के ओल्ड विधानसभा के मैदान में किया जाएगा। बता दें, गुरुवार को कांग्रेस के प्रदेश कार्यालय में पूर्व केंद्रीय मंत्री सुबोधकांत सहाय ने संवाददाता सम्मेलन कर इस कार्यक्रम के खत्म होने की जानकारी दी। उन्होंने कहा है कि जिस मामले में राहुल गांधी को सजा हुई है, उसमें वो लोग पिटिशनर भी नहीं थे जिनका नाम राहुल गांधी ने लिया था। Jharkhand बंद को कई छात्र संगठनों का समर्थन। मोराबादी के ऑक्सीजन पार्क में मीडिया कर्मियों को संबोधित करते हुए छात्र नेताओं ने कहा है कि Jharkhand बंद का विभिन्न छात्र संगठनों ने समर्थन किया है, जिसमें आदिवासी छात्र संघ, आयसा छात्र संघ, आदिवासी सेंगेल अभियान, आदिवासी जन परिषद, आदिवासी मूलवासी जन अधिकार मंच के अलावा कई अन्य संगठन ने समर्थन किया है। प्रेस कॉन्फ्रेंस में छात्र नेता देवेंद्र नाथ महतो, मनोज यादव, अमनदीप मुंडा, मनोज उरांव, योगेश भारती, अशोक नायक, सूरज मंडक के अलावा अन्य छात्र शामिल थे। गौरतलब है कि साठ चालीस नियोजन नीति के खिलाफ छात्र पिछले कई महीनों से सोशल मीडिया के जरिए विरोध जता रहे थे। उसके बाद बजट सत्र के दौरान विधानसभा घेराव करने बड़ी संख्या में छात्र पहुंचे थे, जिस दौरान लाठीचार्ज की घटना भी हुई थी। मुस्लिम डॉक्टरों पाराकर्मियों को हज पर भेजेगी Hemant सरकार। राज्य में कार्यरत मुस्लिम डॉक्टर एवं पारामेडिकल कर्मियों को सरकार हज पर भेजेगी। ये डॉक्टर और पारामेडिकल कर्मचारी सऊदी अरब के मक्का, मदीना, जोदा आदि जगहों पर अवस्थित अस्पतालों, चिकित्सा केंद्रों में प्रतिनियुक्त किए जाएंगे, जहां ये सभी डॉक्टर एवं पैरामेडिकल कर्मी हज यात्रियों का उपचार करेंगे। इसी के तहत डॉक्टर व पैरामेडिकल कर्मियों के चयन को लेकर निदेशक प्रमुख स्वास्थ्य डॉक्टर वीरेंद्र कुमार ने राज्य के सभी सिविल सर्जनों को पत्र लिखा है। सरना झंडा अपमान को लेकर आदिवासी संगठनों ने की बैठक। करमटोली स्थित धुमकुड़िया भवन में गुरुवार को सरना झंडा अपमान मामले को लेकर आदिवासी संगठनों की बैठक हुई। बैठक की अध्यक्षता करते हुए गीता श्री उरांव ने कहा है कि सरना झंडा अपमान के नाम पर आदिवासी समाज को ठगने का काम किया गया है। लक्ष्मी नारायण मुंडा ने कहा है कि पुलिस प्रशासन सीसीटीवी कैमरे में फुटेज के आधार पर सभी आरोपियों के खिलाफ कार्रवाई करे। केंद्रीय सरना समिति के महासचिव कृष्णकांत टोपो ने कहा है कि राज्य में आदिवासी संसद बनाए जाए ताकि आदिवासी संबंधित मामलों का जल्द निपटारा किया जा सके। 19 अप्रैल को Jharkhand बंद। Jharkhand में नियोजन नीति के खिलाफ Jharkhand स्टेट स्टूडेंट यूनियन ने एक बार फिर आंदोलन का ऐलान कर दिया है। यूनियन के अध्यक्ष देवेंद्र नाथ महतो ने गुरुवार को कहा है कि 17 अप्रैल से छात्र संगठनों का आंदोलन शुरू हो जाएगा। 17 अप्रैल को मुख्यमंत्री Hemant सोरेन के आवास का घेराव किया जाएगा। वहीं 18 अप्रैल को Ranchi में मशाल जुलूस निकाला जाएगा और 19 अप्रैल को Jharkhand बंद किया जाएगा। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलिए। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.